नमस्ते दोस्तो आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूं बहुत ही फेमस मिठाई जिसे आप अक्सर बाजार से खरिटते हैं इसका नाम है बॉंबे कराची हलवा जिसको आप कराची हलवा या बॉंबे हलवा भी कहते हैं बहुत ही टेस्टी दिखने में जुन्दर खाने शेखा, में भी बढ़िया, और इसको बनाने के लिए घर में रखी हुई 기본 अब मेजर्मेंट के लिए म excited, कॉं फलोर का आटा ले लिया है तो मेजर्मेंट वर्भर होना चाहिए .. लुट हेलान दीजिए काप में ऑफप लाल चाहिए .. NOWoug में गौड़लो कॉंफ्ट CROWN भाएं उसमें गुठलिया पढ़ जाएंगी इसलिए थोड़ा थोड़ा पानी डालिए और कॉन्फ्लोर को घोते चाहिए तो बस यह प्रोसेस इसी तरह से करना है इसमें दो कप मतलब एक कॉन्फ्लोर पे दो कप पानी लगे गा ही आपको तो यहां पर देखिए मैंने दोनों कप प इठाई का बरतन तयार कर लेते हैं तो यहां पर मैंने केक्टीन वाला बरतन ले लिया है और इसको मैं अब घी लगा के ग्रीस कर दूंगी और ग्रीस करके इसको भी मैं साइड में रख दूंगी और उसके बाद गैस पे एक कढ़ाई रख लिया है और अब इसमें मैं यहा की दो तार की चासनी नहीं रेडी करनी है हमें बस चीनी को मिल्ट करना है मतलब घुला देना है चीनी अच्छे से घुल जाए बस उतना ही हमें काम करना है तो देखें चीनी भी हमारी रेडी हो गई है और अच्छे से गोल गई है अब क्या करेंगे जो हमने कॉनफलोर को घोल के रखा था ना वो कॉनफलोर ले लेंगे और ये देखें पहले कॉनफलोर को एक बार अच्छे से हिला लेंगे क्योंकि कॉनफलोर बैड जाता है पानी म तो इसलिए पहले हिला लेंगे और गैस बंद कर देंगे और गैस बंद करने के बाद चासनी के अंदर हम थोड़ा थोड़ा कॉनफलोर डालेंगे और उसको चलाते जाएंगे मतलब konflor डालते जाना है आपको और mix करते जाना है तो जिससे क्या होगा ना कि konflor जो है एक ही पर हमारा जमेगा नहीं और गाढ़ा नहीं होगा तो बीच बीच में में पहले konflor को हिला लीजिए और उसके बाद फिर उसको चासनी में डालते जाएए तो देखें मैंने पूरा चासनी में डाल दिया है और अब इसको हमें पकाना है low flame पे एकदम time लेके इसको पकाना है क्योंकि इसको थोड़ा time लगता है पकने में तो देखे पकते वे कुछ टाइम हो गया है और अब ये जमना शुरू हो गया है मतलब ये हलका गाढ़ा होना शुरू हो गया है तो अब क्या करेंगे यहाँ पे मैंने यहाँ पे लिया है आधा कप घी गी आप माप के हिसाब से लीजे तो यहाँ पे आधा कप लिया है गी ल तो टोटल इसमें मैंने छे बड़े चमच घी डाले हैं मतलब आधा का पूरा घी इसमें लगा है तो यह दिखें मैंने एक चमच घी को डाला है और अब ही तक मैं उसको मिक्स ही कर रही हूं क्योंकि यह जल्दी मिक्स नहीं होता है थोड़ा टाइम लेता है पर धीरे धीरे ही मिक्स हो जाता है अच्छे से मिक्स हो जाता है तो यहां पर देखिए मैंने आधा चमच ना इलाइची का पॉडर डाल दिया है बीच में ही और यहां पर मैं एक चमच निम्बू का रस भी डाली हूँ ताकि चासनी का जो है क्रिश्टल नहीं जम है चासनी है तो मिठाई के उपर क्या सफेद सफेद जम जाएगी इसलिए यहां पर मैंने एक चमच निम्बू का रस डाला है वो क्या मैं आपको वीडियो नहीं दिखा पा रहे हूँ क्योंकि वो वीडियो मिस हो गया है इसलिए वो वीडियो नहीं दिखा पा रहे हूँ लेकि चाहे तो यहां पर ड्राइफ रूट्स भी डाल सकते हैं पर मैं सिर्फ मिलन सीडी डाली हूँ और उसके बाद यहां पर आधा चम्मच मैंने यहां पर फूड कलर डाला है जो हम जिलेबी अगर हमें यूज करते हैं केसरी फूड कलर मैंने वही फूड कलर डाला है और डाल के कड़ाई पूरी तरह से छोडने लगे हैं मतलर हमारा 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 गूम रहा है स्वेल поехद हıtते हम सेत तो धेयर मैंने थोल्ड फूरा फिरसे मस्क मेलन सीट डाल रहने हैं आप यहां चाहले तो ढल Japanese two वादम किस्टा जो भी को लगे हैं और अब इसमें देखें मैंने पूरा हल्वा पलट दिया है बनाने एकदम टेस्टी हल्वा तो अब क्या करेंगे एक चमच लेंगे और उससे हम इसको फैला लेंगे या फिर कोई भी ग्लास ले लीजिए और उससे फैला लीजिए तो चिकना कर लेंगे और चिकना करके इसको देड़ से दो घंटे के लिए हम थंडा होने के लिए रखेंगे ताकि अच्छे से सैट हो जाए तो अब इसको रख देंगे एक देड़ घंटे के लिए सैट होने के लिए तो यहाँ पे देखिए देड़ घंटा हो गया है और मिठाई हमारी पूरी तरह से थंडी भी हो गई है और पूरी तरह से सैड भी हो गई है तो अब इसको निकाल लेते हैं एक बरतन में तो मैं यहाँ पे chopping board पे निकाल रही हूँ ताकि easily निकल जाए अच्छे से तो यहाँ पे देखिए निकल गया है और अब इसको हम cut कर लेंगे और cut करने के बाद फिर इसको हम sub करेंगे तो यहाँ पे देखिए बनिये ना हमारे हल कितनी टेस्टी मिठाई बनी है तो इस तरह से यह मिठाई आप घर पे बना सकते हैं बहुत ही आसान सी रेसिपी है वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए और चानल पे नय है तो प्लीज मेरे चानल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और बैल प्रेस कीजिए ताकि नए वीडियो को नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले तो चलिए ऐसे कुछ नए मज़ेदार रेसिपी के साब खेसी मिलते हैं थैंक्यू फ्रेंड्स